अब बाइब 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 और पीछे जो हैं इसमें उन्होंने अपने हस्ताक्षर भी हस्ताक्षर भी किये हुए हैं और जे इनके कहने के अनुसार जे और एक के ट्रांसफर यह एक मैने के भीतर कर दिया जाएगा नमस्कार दोस्तों मैं अनुपदत्ता न्यूज शंगर शास्तक इस वक्त में हम खड़े हैं पात्रापूर बटलाइन जंक्षन में जहां जो मुद्दा अंडमान निकोबार में अब बिल्कुल गरमाया हुआ है लोग बाग परेशान हैं वो है बिद्यूत की देवी यानि अलेक्टिसिटी की देवी जो नाराज है पूरे अंडमान निकोबार में वो अभी तलक इलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट के अधिकारियों को सेकेटरी इल्लों को अधिकारियों को अभी तक सद बुद्धी प्रदान नहीं की है और जिसके कारण से लोग परिवार के साथ बच्चों की पड़ाई घर के कामकाज ओफिशियल काम सभी ठप पड़े हैं और इसी के चलते हैं आप देख सकते हैं इस वक्त में यहाँ पे आपके जो है बिड़नाबाद पात्रापूर बर्मानाला ये चिडिया टापू तक के छेतर के जो निवासी है उन्होंने पूरे रास्ते को घिराओ कर रखा है सवेरे से उनकी बात चीत हुई और क्या बात चीत हुई और मसला क्या हल क्या निकला मसले का ये हम बात करेंगे उनके प्रतिनितियों से उससे पहले बात करते हैं आप बताईए आपका नाम बताईए अच्छा मुतो जी आप काली कट में रहते हैं यहां प्रॉब्लेम क्या हुई जिसके कारण से धर्ना प्रदर्शन रोड जैम हो रहा है के पारी में जाम हुए करण के परापर करण नहीं आता है भी प्र पूर्दर्य कट हो जाते की कारण नहीं हो जाता है पी ज्यादा हो जाते करनफ नहीं है यह प्रॉणैन करने से भी टीक से रेस्पंट नहीं देते उसका बारी में आज दार हो हम लोग चलिए हम बात करेंगे बाई सार नाम बताए नमस्कार मेरा नाम धीरज राम है यह गाड़ी वाले भी ना मार दे चलिए हां धीरज जी बताईए मामला क्या हुआ जो आज फिर से पब्लिक नार जो भी मैटर्स है उसको लेके यहां का यह लोग सभी बहुत टाइम से परेशान है और इसका चलते हम लोग आके कई बार इनसे रिक्वेस्ट किया जेई हो एई हो एसी लेवल तक का हम लोग कई बार बात किये सीएस को भी लेटर लिखा है हमने और उसके बावजूद भी क अलाबाद और यह पूरा पार्ट ऑफ वाट नंबर 23 इतना बड़ा जो एरिया है इसमें यह साइट ऑफिस वाला लोग हंडल कर रहा है सिर्फ एक ही गाड़ी है वो भी सिर्फ डे टाइम में चलता है सामको पांच बहुत का उसके बाद में कुछ हो गया तो गाड़ी नही वाटे कोई भी अड्मिस्रेटिव ओफिसर का कोई रिस्पोंस नहीं था उसके बाद हम लोग चक्काजाम किये तब जाके कई ऐसी साब आए आने के बाद में अभी किया है कुछ रिटन में हम लोग को लिखे दिया है कि यह यह ये जो काम है होना है करके यह सब होने के यह सब बहुत सारा इशू से एक मैंना में सौल करेंगे करके बुला है और जैई और यह दोनों को रिप्लेस करेंगे यह यह आपको आसवाशन किनों ने किस ने दिया है हमारा साथ में यहां का जो ऐसी है जोईदर साथ वह आयते उन्होंने खुद लिखके दिया है हमारा और हमारा वाड कांसलर वाड नमोर 23 का वाड कांसलर प्रदान कलिकट और प्रदान बिद्दाबद जिला परिसत मेंबर और उप्रमुक पॉट्बलर यह सभी लोग मौझूत थे इतना सारा पब्लिक रिप्रेसिनेटिव मौझूत थे इनके सामने एसी ने लिखा है और किया है आप से पूछेंगे परिच्छे दीजिएगा तो यह बताइए आज आज जो है पब्लिक परेशान होके आप लोग एलेक्टेट रिप्रेसेंटेटिव हैं आप लोगों को भी रास्ते पर उतरना पड़ा यह तो कई लंबे लंबे समय से चला आ रहा है यह प्रॉब करना पड़ा सब अपना काम दाम सब चोड़ के यहां में आके रुके बड़े तो कालत के यूनिट चार्ज जो बढ़ा गया है पावर कट कितना हुआ उसका तो सोलीशन तो है नहीं तो उसको फिर भी चूड़ जी और बेसिक प्रॉब्लम हम लोगों को जो है ना वहां जि नहीं है और जितना साधन इनलों को पास है उसको रहें कर सकते हैं लेकिन बात कर लो कुछ Two Pls शे 보고 Kitchen भी donn देंगे यहां सब चेंज स करके देंगे kita do को बोले लूस केबल जितना भी है वो सब की और साइट ऑफिस के लिए वो दो मेना करके देदें के बोले अभी एसी सर ने हम लोगों सामने सबका प्रदान जिला परिशत उपर जिसका भी सबका सामने लिखे दिया वह पत्र मैं देख सकता हूं ज़रा यह मैं दिखाना चाहूंगा यह पत्र जो है लिखित तोर पे एसी सुपरेंडेंट इंजिनियर एलेक्टिसिटी इन्होंने दिया है कि कामकाज जो इनके मांगे हैं वो कितने दिनों में और कैसे पूर्ण किया जाएगा इसकी कॉपी यह रहा यह हम दिखाना चाहेंगे और पीछे जो है इसमें उन्होंने अपने हस्ताक्षर भी किये हुए हैं और जे इनके कहने के अनुसार जे और एक मैने के ट्रांसफर यह एक मैने के भीतर कर दिया जाएगा क्यूंकि इनके कामकाच का तरीका और रवया जो है वो संदेहस्पद और काफी रूड है जो इनके मुताबिक कहने के मुताबिक जे शुक्रिया अभी आप बताइए अपना परिश्या दीजे जी मेरा नाम रादिका है बॉर्ड नमबर 23 का काउंसलर है रादिका जी खास तोर पे ग्रियनियों को आप एक महिला भी है और रिप्रेजेंटेटिव भी है एलेक्टेड महिलाओं को जो दिक्कते पेशाती है करेंड के ना होने से बच्चों को जो परेशानी होती है यह आपको क्या लगता है इसका रूप कितने जादा है बयानक है सर यह तो सभी जानते हैं यह आज का नहीं है करन का तो बहुत टाइम से चल रहा है यह इसूज जो है तो जो महिलाएं जो जाद तर घर पे रहती है बच्चे है छोटे बच्चे हैं उनको बहुत परेशानी होता है करन नहीं रहने की वज़े से और एक्चिल हमारा एरिया आपके जानकारी के लिए कह दूँ के नौर्थ और मिडिल अंडमान के जो हैं हमने कवरेज किये थे वहाँ पे कहीं पे कोई स्ट्रीट लाइट हमें नजर नहीं आई और गरीबों के वहाँ पे तो बत्तिया नहीं जल रही थी मगर जो हैं डीसी साब के बंगले के पौधो करेंट सप्लाई थी और बल्ब जल रहे थे उनको रौशनी की बहुत जरूरती दिक्कत वहाँ पे भी है तो इस पे आप अभी तक कितने संतुष्टे हैं जो अभी तक आशवाशन दिया आशवाशन तो दिया है कि एक महीने के अंदर हम बहुत सारा प्रॉब्लम्स जो है स जरूर रखेंगे जब तक पुरा नहीं होता है अगर नहीं होता है तो फिर देखते हैं कहां तक जा सकते हैं यह आप चुकि इलेक्टेड है तो आपने अपने हाई कमांड को भी सूचना दी इसकी हम सभी प्रॉपर तरीके से ही कर रहे हैं जो भी करना है चलिए मैंडम आप अपना परिश्य दीजिए मैं अध्यक्षा साउत अंडमान की आप से जानना चाहूंगा आप कितने संतुष्ट है इस वक्त में पबलीक को इतनी परिशानियां हुई कि उनको अब रास्ते पे आना पड़ा और कहीं ना कहीं जहां तक मैं जानता हूं आ अब बहुत जादा भावुक होती हैं लोगों की तकलीव देखकर गरीबों के जनताओं के तो आपको क्या लगता है यह शौट आउट कर पाएंगे एसी जी जो हमारे हैं वो कभी भी हम कुछ भी बोलते हैं तो पूरा करते हैं लेकिन आज इस राह यहां तक आने के लिए को मजबूर होना पड़ा क्योंकि उनके साथ कई दिनों से मैं भी एक बार दो बार विजिट करी एसी साब से मिले तो आज तो आश्वासन दिये हैं और कभी हमारे वहां अड्मिस्टेशन में भी है कि लोग नहीं हर जगा लाइनमेंट दो आता है यह इतना रहता है तो मैं अड्मिस्टेशन को भी बोलना चाओंगी कि लोगों को ले पड़े लिखे बच्चे यहां बैटे हैं उमर जा रहा है उनको उनको लीजिए हमारे हर आफिस में हर जगा पब्लिक के लिए इसलिए प्रॉब्लम होता कि लोग कम है काम करने वाले लोग कम है मैं पावर नहीं है चार्ज एक जो जए यह कोई का पावर दिया जाता है इस तरह एक पावर देजिए उसको फिल अप करके अच्छा से सफिशिन करें तो अड्मिस्टेशन से मेरा यह रिक्वेस्ट है कि पोस्ट फिल करें आप लोगों के लगाता रिक्वेस्ट करने के बावजूद भी मै पावर बढ़ नहीं रहा है आपको नहीं लगता है इनका में स्वीच ऑफ हो गया है जी वैसे ही लग जादा है कि आप देखिए बच्चों को पढ़ाई रुप जाता है फ्रिच खराब हो जाता है टीवी खराब हो जाता है क्योंकि सड़नली चला जाता है और आप जानते हो आज सबजी का रेट कितना मैं तो एक दिम ग्रास रूट में जाके बोलूँगी कि लोग लेके घर में रखते एक संडे मार्कट होता है महां से लेके एक अपते या चार दिन के लिए लाकर रखते वो ऐसे सड़ जाता है कोई है इतना तो यह नहीं कि जाके ताजा है और एक चीज मैं खास तोर पर यहां जिक्र करना जरूरी है कि हमारे अंडमान निकोबार छेत्र में कभी भी जनता इसकदर परेशान होके रास्ते पर उतरने का इनको नौबत नहीं आई और ऐसे उनके विचार भी नहीं है और नेचर में भी नहीं है पर इतने परेशानी का सामना करना पड़ रहा है कि आप उनको रास्ते पर उतरना पड़ रहा है इस पहने क्या गहीं है इसे यह कहेंगे आप समझ सकते हैं कि और इतना लोग यहां थे और मैं इनको सबको थैंक्यू कहना चाहूंगी कि इतना शांती पूर्वक तरीके से उन्होंने यह करा स्ट्राइक करें और आज आप जानते हैं कि आज हिंदू का आज गट बैठने का दुर्गा नवरात्री का वो सारे चोड़के अगर पब्लिक रोट में आना है तो आप समझ सकते कि वो कितने परेशान है अब देवी माता वुज्द हमारे दुर्गा माता को प्रसन्न करने से जादा अब विद्यूत माता को प्रसन्न करना ज़रूरी हो गया है पब्लिक के लिए ऐसे हालात है यह अ और ओफिशियल काम कहीं पर भी जाईए मैडम सीएसी के काम नहीं बन पाते हैं कहीं और दफ्तरों में जाईए उनको एक ठोज बहाना रहता है कि सप्लाई नहीं है तो यह दिक्कत और इस बहाने के जरिए पब्लिक के आमतर पर काम भी नुक्सान हो रहा है सीएसी में कई कई चक्कर लगाते हैं अभी देखिए अभी बच्चों का था यह जो पे फॉर्म फिल्लप के लिए सीएसी जाते थे करण नहीं है करण नहीं तो बहुत परिशान है तो इसको अड्मिस्टेशन गौर से लेना है और इसको फुल्फिल करना है यही मेरा कहना ह इंवर्टर में भी दिक्कते हैं जब तक करें नहीं होगा इंवर्टर चार्ज नहीं होगा तो उसमें भी प्रॉब्लम हमें बिल्कुल मैडम आप महीलाएं जो प्रॉब्लम फेस्ट करी है ग्रियन यह उसके बारे में आपका क्या कहना यह एलेक्रिसीटी के मुद्टे बच्चों को बेजना पड़ता है इसकूल भेजना पड़ता है हैस्बन को डूटी भेजना पड़ता है तो क्या करना पड़ता है इस तरी करना तो क्या होता है करें नहीं रखते हैं फिर उसके बाद में अपना पूजा पाट करो बच्चों को भेजो फिर यह आते हैं उसक करेंड आता है जाता है उसके बाद में सारा इलेक्ट्रिक समान टीवी फ्रीज सब को बहुत ज्यादा खराब हो गया है तो कितना दुख लगता हो आप सोचके रखेंगे गरीब लोग कैसे लेते हैं उसको सोचके देखिए चटका में करंडा आ रही है जा रही है उसमें कितना पल्प मार जाती है करीब लोग क्या करेंगे तो यह नियत होता दील होता काम करने का तो यह काम कर सकते जी ऐसे भी मैं मोदी जी ने अपने कार्यकाल में असंभव को भी संभव कर दिखाया और वहीं पर हमारे प्रसाशन में हर काम जो आसान है उसको भी वह असंभव ही रखना चाहते हैं करेंगे जो करना है करेंगे बहुत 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 शुक्रिया यह सुना आपने जिला परिशेत अध्यक्षा मैडम प्रदान जी ने कहा कांसिलर मैडम ने कहा हमारे यह हमारी और एक मौतर्मा मैडम है बिनु जी बिनु जी ने कहा और तमाम लोग जो इन्होंने चक्का जाम किया एक महने के लिए उन्होंने आसवाशित किया है सुपरेंटेंड इंजिनियर ने अब देखना ये है कि इस बार भी क्या सिर्फ कोरा आसवाशन से ही काम चलेगा या practically on ground कोई नतीजा या हल निकलेगा और लोग राहत की सासे लेंगे अत्वा नहीं इसका हमें इंतजार रहेगा और इनका कहना है अगर एक मेने में अगर ये फुल्फिल नहीं होता है आसवाशन पूरा नहीं होता है तो ये और बड़े अंदोलन की और बढ़ेंगे और देखना यह है कि अपने आस्वाशन पे कितना कायम रहते हैं सुप्रेंटेंटर इंजिनियर अंदमान निकुबार इलेक्टिसिटी डिपार्टमेंट तब तक हम इस पे नजर बनाए रखेंगे और आज इतना ही इसके साथ मैं अनुगदत्त का न्यूश शंगर्श आस्तक।